तो पिछले महीने क्या हुआ कि मेरे एक दोस्त का जीमेल अकाउंट हैक हो गया और सबसे खतरनाक बात यह हुई कि वो अपने अकाउंट को खुद भी एक्सेस नहीं कर पाया। वजह ये थी कि जिस व्यक्ति ने उसके अकाउंट को हैक किया था, पासवर्ड वगैरह फाइंड करके उसने उसके साथ में एक सिक्योरिटी ऐप Google Authenticator और ऐड कर दी। मतलब उसके अलावा अब कोई भी उस अकाउंट को एक्सेस नहीं कर सकता, यानी खुद ऑनर भी। तो इस सारी समस्या से बचने के लिए अगर आप भी अपने अकाउंट को बहुत सिक्योर करना चाहते हो और ये चाहते हो कि कोई भी उसको हैक ना कर पाए, तो आप भी Google Authenticator के बारे में अच्छे से समझ लो, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बाद में आपके जीमेल अकाउंट को हैक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि पता है आपको कि अगर आपका जीमेल अकाउंट हैक हो गया तो आपके गूगल ड्राइव के सारे फाइल्स, आपके गूगल फोटो जितने भी आपने ऐड कर रखे हैं, आपके कॉन्टैक्ट्स जो जीमेल पे अपलोडेड हैं और आपकी ज़रूरी मेल्स जो यूज़र के पास चले जाएंगे। इसके बाद ब्लॉगर की जो सर्विस होती है, अगर आपका ब्लॉग बना हुआ है आपके जीमेल से तो वो भी चला जाएगा आपके पास से, और अगर आपने यूट्यूब चैनल बना रखा है अपने जीमेल अकाउंट से तो वो भी चला जाएगा। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके जीमेल अकाउंट से जुड़ी रहती हैं। तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत ज़बरदस्त तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत सरल भाषा में कैसे Google Authenticator का सेटअप करते हैं अपने जीमेल अकाउंट के साथ में। चलिए शुरू करते हैं। तो आपको करना क्या है, मान लीजिए ये आपका मेन फ़ोन है जिसके अंदर आप अपने गूगल अकाउंट को यूज़ करते हैं और ये आपका सेकेंडरी फ़ोन है। अब दो फ़ोन क्यों चाहिए इसका रीज़न भी मैं आपको बता दूंगा। वैसे अगर आप चाहें तो एक ही फ़ोन के अंदर इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे आपको Google Authenticator को सर्च करना है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह का जो एप्लीकेशन है आपको मिल जाएगा। इसको जैसे आप यहाँ से ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको स्कैन अ क्यूआर कोड और एंटर अ सेटअप की का ऑप्शन दिखाई देगा। अब ये क्यूआर कोड आपको कहाँ से मिलेगा और जो सेटअप की है वो आपको कहाँ से मिलेगी, वो आपको मिलेगी आपके गूगल अकाउंट से। तो जिस फ़ोन के लिए आप सेटअप कर रहे हैं उसको तो साइड में रख दीजिए और आपका जो मेन अकाउंट वाला फ़ोन है उसको उठा लीजिए। यानी आपको ये देखना है कि आपके पास दो फ़ोन कम से कम होने चाहिए। ये हमारी फ़ोन जो है वो एक चाबी का काम करेगा जिसमें हमारे पास कीज़ आएंगी और ये हमारा मेन फ़ोन होगा जिसके अंदर अपने अकाउंट को यूज़ करेंगे। अब ये ऐप है किन लोगों के लिए, पहले चीज़ समझनी है, हर किसी के लिए ऐप नहीं है। जो अपने जीमेल अकाउंट से अपने यूट्यूब चैनल को चला रहे हैं, जो अपने वेबसाइट्स को चला रहे हैं, जिनके अकाउंट पर हैकर्स की बहुत ज़्यादा नज़र रहती है। आपका इंस्टाग्राम अकाउंट हो गया, आपका फेसबुक अकाउंट हो गया, जो चाहते हैं कि उनका जो अकाउंट है वो बिल्कुल सेफ और सिक्योर रहे, एक लॉकर की तरह उनके पास एक अलग की हो, और जब तक ये की आप यहाँ पर नहीं डालेंगे तब तक वो अकाउंट कोई भी नहीं ओपन कर पाएगा, भले ही उसके पास पासवर्ड क्यों ना पहुंच जाए।
मैं इसका मतलब ये नहीं कह रहा कि आप सामने वाले व्यक्ति को पासवर्ड दे के उसको टेस्ट करा के देखिए, आपको पासवर्ड तो बिल्कुल नहीं देना है। आपको ये जो फ़ोन है ये बिल्कुल अलग संभाल के रखना है ताकि ये जो कीज़ हैं ये आपके पास ही रहें। ये कीज़ हर एक मिनट में बदलती हैं, मैं आपको सारा आगे वाले वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप अपने जीमेल अकाउंट पे चले जाइए। यहाँ पे मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। तो जीमेल अकाउंट को जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको मैनेज your account का ऑप्शन दिखेगा, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस पर आप टैप कर दीजिए। जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर भी आपको टैप करना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको दो तीन चीज़ें और दिखेंगी, आप इसको थोड़ा सा साइड में स्क्रॉल करते जाइए और यहाँ पे लास्ट में आ जाइए सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे। ये थोड़ी देर के लिए मैं ये फ़ोन हटा देता हूँ। तो लास्ट में आ जाइए आप सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे। सिक्योरिटी में आपको नीचे जाना है और यहाँ आप देख रहे हैं कि आपको यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा। अभी ये ऑप्शन इस फ़ोन में ऑफ है, उसकी वजह ये है कि अभी तक इसे ऑन नहीं किया गया है। बाय डिफ़ॉल्ट जब आप एक नया अकाउंट बनाते हैं तो ये ऑप्शन ऑन नहीं होता है। इसको ऑन करने का मतलब ये है कि जैसे आप ये टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड Mobile नंबर पर एक एसएमएस भेजा जाएगा जब भी अननोन कंप्यूटर पर आप अपने अकाउंट को ओपन करते हैं। अब बहुत जगह पर लोग कहते हैं कि ये एसएमएस भी नहीं कभी-कभी जाता है और जो ओटीपी है उसको भी हैक कर लिया जाता है, लेकिन इसके साथ में एक सिक्योरिटी और जोड़ी गई है, इसीलिए मैं आपको ये वीडियो बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हम टू स्टेप वेरिफिकेशन को पहले ऑन करेंगे, उसके बाद में और चीज़ों के साथ में हम आगे बढ़ेंगे। तो जैसे आप टू स्टेप वेरिफिकेशन पर जाएंगे तो नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा गेट स्टार्टेड का, इसको यहाँ से ऑन करिए। इसके बाद यहाँ पे आपका पासवर्ड पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आप पासवर्ड एंटर कर दीजिए। मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे पासवर्ड एंटर कर दिया है। अब मैं इसे नेक्स्ट करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन हमारा ऑन हो गया है। सी मोर ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी की और टेक्स्ट मैसेज और वॉइस कॉल का ऑप्शन दिखेगा। चलिए इसे यहाँ से कंटिन्यू कर देते हैं। तो इसके बाद आपको सबसे पहले अपना Mobile नंबर एंटर करना है और यहाँ पे नीचे आप देख रहे हैं कि टेक्स्ट मैसेज का ऑप्शन आपको चुनना है। तो एक लेयर तो सिक्योरिटी आप यहीं पे अपना लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे अपना Mobile नंबर एंटर कर देता हूँ और इसके बाद यहाँ पे इस सेंड बटन पर टैप करके मैं ओटीपी को मंगा लेता हूँ। देखिए ओटीपी मेरे पास आ गया है। अब ओटीपी मुझे यहाँ पे एंटर करना है और यहाँ से इसे नेक्स्ट करा देना है। अब देखिए हमसे कहेगा टू स्टेप वेरिफिकेशन को आप ऑन करना चाहते हैं इस ईमेल आईडी के लिए, तो हम इसे यहाँ से टर्न ऑन कर देते हैं। ऐसा करते ही मेरे सामने एक पेज और आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको बैकअप कोड्स, ऑथेंटिकेटर ऐप और सिक्योरिटी की का ऑप्शन दिखाई देगा।
अब हम चाह रहे हैं ऑथेंटिकेटर ऐप को यहाँ से ऑन करना। चलिए हम इसका भी सेटअप कर लेते हैं। जैसे हम सेटअप करेंगे तो हमसे पूछा जाएगा कि आप Android फ़ोन के लिए ऑथेंटिकेटर को सेटअप कर रहे हैं या आईफोन के लिए कर रहे हैं। तो हमारे पास Android फ़ोन है तो हम यहाँ पे Android फ़ोन को सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे एक क्यूआर कोड दिखाई देगा। बस आपको करना क्या है, अब अपना दूसरा फ़ोन लेना है, जिसके लिए मैंने आपको बताया था कि भाई इसको हमें चाबी बनाना है। तो यहाँ पर मेरे पास ये दूसरा फ़ोन आ गया है। अब क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है स्कैन अ क्यूआर कोड के ऑप्शन पर और यहाँ पर आपके सामने एक कैमरा आ जाएगा। इस कैमरे से इस क्यूआर कोड को स्कैन करा लेना है। जैसे आप इस कैमरे से इस क्यूआर कोड को स्कैन कराएंगे तो आपके इस वाले फ़ोन पर एक छः डिजिट का कोड आपको दिखाई देगा। यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। अब ये जो छः डिजिट का कोड है ये आपको इस फ़ोन में एंटर करना है। चलिए मैं कर देता हूँ। ध्यान रखिएगा एक मिनट से ज़्यादा ये कोड आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। इसके बाद ये चेंज हो जाएगा। इसके बाद इसे यहाँ से आपको वेरीफाई कराना है। जैसे ये वेरीफाई हो जाएगा तो यहाँ पे आपको डन का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे डन कर दीजिए। अब यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो Authenticator app का जो सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है। इस पेज को हम थोड़ा सा रिफ्रेश करा लेते हैं। यहाँ पे हम नीचे जाके देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा Authenticator app का सेटअप इस फ़ोन के लिए हो चुका है। और इस फ़ोन में आप मैं एक बार फिर से आपको Authenticator app ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जब भी आप किसी नए कंप्यूटर के अंदर अपने अकाउंट को ओपन करेंगे तो आपसे इस तरह का एक कोड पूछा जाएगा और जब ये कोड एंटर किया जाएगा इस फ़ोन के द्वारा तब आप उस अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और देखनी है कि कुछ समय बाद यहाँ पे एक छोटा सा सर्किल चल रहा है और ये कोड बदलता रहेगा। मैं देख लेता हूँ लगभग 20 से 25 सेकंड बाद ये कोड अपने आप चेंज हो जाता है। ये देखिए ये कोड फिर से बदल गया। सो, ये कोड हर बार आपके फ़ोन में जब भी ये ऐप ऑफ रहेगी तो ये बदलता रहेगा। अब बात आती है कि Authenticator app आपने सेटअप तो कर लिया, लेकिन अब आप अगली बार जब अपने कंप्यूटर में अपने अकाउंट को लॉगिन करेंगे और बाई चांस आपसे ये फ़ोन मिस होने का खतरा रहता है या ये फ़ोन कहीं खो जाता है, तब आप अपने अकाउंट को कैसे एक्सेस करेंगे। दूसरी चीज़, क्या इसी फ़ोन में आप Authenticator app को इस्तेमाल करेंगे? जी नहीं, आप इस फ़ोन के अंदर भी इसको सेम टू सेम डुप्लीकेट कर सकते हैं। इसका बैकअप कैसे लेना है? ये फ़ोन आपका मेन फ़ोन है, ये फ़ोन आपका सेकेंडरी फ़ोन है, इसको आप उठा के रख दीजिएगा और इसी फ़ोन से आपको काम करना है। जब भी आप लॉगिन करेंगे Authenticator app को आप इसमें यूज़ करेंगे। तो मैं इसमें बैकअप लेके आपको दिखा देता हूँ ऑथेंटिकेटर का बैकअप कैसे लेते हैं। बैकअप बहुत ज़रूरी है, अगर एक बार ये आपके फ़ोन से डिलीट हो गया या मिस हो गया तो आपके सारे अकाउंट ब्लॉक हो जाएंगे, आप उसको ओपन नहीं कर पाएंगे, बहुत मुश्किल होगी, कर तो लेंगे लेकिन बहुत मुश्किल होगी, इसलिए बैकअप बहुत ज़रूरी है। सो यहाँ पे आपको जाना है। इसके बाद आपको जो आपका दूसरा फ़ोन है उसके अंदर भी ऑथेंटिकेटर को ऑन करना है।
इसके बाद आपको जो पहला फ़ोन है, आपको ये वाला जो फ़ोन है, इसके जो एक हैमबर्गर मेन्यू आपको ऊपर कॉर्नर पे दिखाई देगा, उस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको जाना है ट्रांसफ़र अकाउंट पे और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा। इसी तरह से आपको यहाँ पे जाना है ट्रांसफ़र अकाउंट पे और यहाँ पे इंपोर्ट अकाउंट्स का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आपको इंपोर्ट पे टैप करना है और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट पे टैप करना है। एक्सपोर्ट कौन सा अकाउंट कराना चाह रहे हैं आप, यहाँ से उसको सेलेक्ट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट करिए, यहाँ पे आपको एक क्यूआर कोड विजिबल होगा, स्कैन क्यूआर कोड के ऑप्शन पे जाइए और इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए। ये क्यूआर कोड हमने स्कैन कर लिया। अब यहाँ से इसको डन करते हैं। अब आप देखिए हमारे दोनों फ़ोन में ऑथेंटिकेटर ऐप का जो बैकअप है वो आ चुका है। यानी इस फ़ोन से भी मैं अगर चाहूँ तो लॉगिन कर सकता हूँ और इस फ़ोन से भी अगर मैं चाहूँ तो लॉगिन कर सकता हूँ। इसमें जो कोड है वो एक जैसे आपको दिखाई देंगे, एक के बाद एक, एक जैसे कोड आपको यहाँ पे अपेयर होंगे। अब ऑथेंटिकेटर ऐप को आप अगर डिलीट करना चाहें, अगर अपने फ़ोन से हटाना चाहें ऑथेंटिकेटर की सेटिंग, तो वो आपको कैसे करना है। पहली चीज़ तो आप चाहें तो यहीं से इसको सेलेक्ट करके और अकाउंट को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। मैंने इसको टैप किया, जैसे मैं टैप करूंगा इस तरह से तो यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर भी मैं इस अकाउंट को टैप करूंगा तो डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। लेकिन जीमेल अकाउंट से इसको कैसे हटाना है, तो उसके लिए भी आपको क्या करना है, फिर से जीमेल अकाउंट पे जाना है। तो मैं यहाँ पे जीमेल अकाउंट को ओपन कर लेता हूँ, वापस चले जाते हैं। चलिए हम अब यहाँ पे आपको आपका फ़ोटो दिखाई देगा, फ़ोटो पे आपको टैप करना है, मैनेज your Google account पे टैप करना है और आपको यहाँ पे जाना है सिक्योरिटी पे। जैसे आप सिक्योरिटी पे जाएंगे तो नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको टैप कर देना है। अब आपको फिर से यहाँ पे पासवर्ड एंटर करना होगा, तो पासवर्ड एंटर कर देते हैं और यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा ऑथेंटिकेटर ऐप का, यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से अगर आप इस अकाउंट को डिलीट कर देंगे तो जो ऑथेंटिकेटर ऐप में आपने स्कैन किया था जो क्यूआर कोड, वो डिसेबल हो जाएगा, वहाँ पर जो कोड आएंगे वो काम नहीं करेंगे। तो यहाँ से जैसे आप इसको डिलीट करेंगे तो जो ऑथेंटिकेटर ऐप है वो डिसेबल हो जाएगी, वो फिर वर्क नहीं करेगी। नीचे आपको दोबारा से ऑथेंटिकेटर का सेटअप दिखाई देने लग जाएगा। इसके ऊपर बैकअप कोड्स भी दिए गए हैं। अगर आप किसी परिस्थिति में अपने गूगल अकाउंट को खो देते हैं तो यहाँ पर आपको टैप करना है, यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना है और यहाँ पे आपको बैकअप कोड्स डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखेगा। गेट बैकअप कोड पे चले जाइए, यहाँ पे आपको 10 बैकअप कोड मिलेंगे। ये भी Google Authenticator के अंदर आने वाले बैकअप कोड्स हैं। और अगर आप किसी ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे इंटरनेट की सुविधा आपको नहीं मिलेगी, फ़ोन पर मैसेज नहीं आ पाएगा, फ़ोन जो Authenticator app है आपके फ़ोन में नहीं है, तो इन 10 बैकअप कोड्स को आप डाउनलोड करके रख लीजिए। किसी भी परिस्थिति में आपका फ़ोन खोता है, कुछ भी होता है, तो ये बैकअप कोड का यूज़ करके आप अपने अकाउंट को एक्सेस कर सकते हैं।
सो, अगर आप चाहते हैं इनको भी डिलीट करना या दोबारा से नए बैकअप कोड बनाना तो यहाँ पे आपको न्यू का ऑप्शन दिखेगा, गेट न्यू कोड पे आपको क्लिक कर देना है। फिर से आपको 10 नए बैकअप कोड यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे और आपके मेल पर भी एक मेल चला जाएगा। इनको डाउनलोड करके आपको ज़रूर रख लेना है। ऑथेंटिकेटर को यूज़ करने से पहले आपको ध्यान में रखना है कि ये उन परिस्थितियों के लिए है जब आप अपने अकाउंट को highly secure करना चाहते हैं। Authenticator app का बैकअप आपको ज़रूर बनाना है और बैकअप कोड्स आपको ज़रूर रखने हैं, नहीं तो हो सकता है कि आप भी अपने अकाउंट को एक्सेस न कर पाएँ। उस परिस्थिति में आपको Authenticator app use नहीं करना है। अगर आपका अकाउंट जनरल अकाउंट है, आप वहाँ पे ओटीपी वाला फंक्शन यूज़ करिए। अगर आप सिक्योर नहीं रख सकते हैं इन कोड्स को तो आप इसको यूज़ मत करिए, आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है, आप अपने भी अकाउंट को एक्सेस नहीं कर सकते हैं। इससे संबंधित कोई भी अगर क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।